हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं jio fiber के बारे में। तो अगर आपने मेरा Previous Video देखा होगा jio fiber के बारे में, तो थोड़ा सा इश्यू चल रहा था, ठीक है, स्पीड टेस्ट में। तो मैंने 1499 का प्लान लिया था। जो कंपनी क्लेम करती है हमको स्पीड मिलना चाहिए वो था 300 Mbps, पर रियलिटी में हमको उतना नहीं मिल रहा था। कितना मिल रहा था अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप पहले वो वीडियो देख लीजिए ताकि आपको पूरा स्टोरी पता चल जाए। तो उसके बाद आप लोगों ने बहुत सारे कमेंट्स किए एंड मैंने सभी कमेंट्स पढ़ा। तो चलिए थोड़ा सा बात तो करेंगे, क्या Solution हुआ वो भी बताएंगे। बट वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक ज़रूर करना दोस्तों। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate Rcmediahouse. तो वो लास्ट वीडियो होने के बाद पहला चीज़ जो मुझे लग रहा था मैं कर सकता हूँ मेरे तरफ से, वो था कि लैन केबल लगा के चेक करना कि कितना स्पीड आ रहा है। तो फिर हमको पता चलता कि राउटर में प्रॉब्लम है कि हमारे कनेक्शन में ही प्रॉब्लम है, ठीक है। बट उसके बाद मैंने सोचा कि लैन से करने से तो खुद से ही हम अगर बाई चांस राउटर का ही प्रॉब्लम है तो फिर खुद से ही सॉल्व हो जाएगा। बट मुझे क्या करना था, मुझे चेक करना था कि इनका कस्टमर केयर सर्विस क्यों है, क्योंकि हम लोग सब तो मतलब हाँ, हमें से जो भी आप देख रहे हैं बहुत लोग टेक्निकली बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, तो आप खुद से ही वो Solution कर लेंगे। बट बहुत लोग ऐसे भी है जिनको उतना सब पता नहीं है, लैन केबल या लैपटॉप भी नहीं है, मोबाइल से चलाते हैं, तो फिर उनके लिए वो सब चेक करना मतलब मुश्किल हो जाता। तो मैंने क्या सोचा, ठीक है LAN is an option, but अभी मैं लैन केबल वाला नहीं ट्राई करूंगा, क्योंकि फ्रैंकली मैं खुद भी किसी भी डिवाइस में लैन केबल यूज़ ही नहीं करता, सभी मैं वाईफाई ही यूज़ करता हूँ। तो मेरे केस में तो लैन केबल आता ही नहीं है। लैन केबल में जो हो that is not even like, मैं तो देखूंगा भी नहीं क्योंकि लैन केबल यूज़ ही नहीं करता। तो वो मैं सेकेंड बैकअप के लिए रखा। फर्स्ट ऑप्शन जो आप लोगों में से बहुत लोगों ने बोला था कमेंट सेक्शन में कि कमेंट, कंप्लेन करने के लिए उनको कि ये क्या है स्पीड, ठीक करो, इतना पैसे दे के हमको स्पीड तो चाहिए ना। तो वही किया मैंने दोस्तों। एक्चुअली वो वीडियो बनाने से पहले भी मैंने चैट ऑप्शन में जाके चेक किया था कि क्या मैं कंप्लेन कर सकता हूं कि नहीं। तो कस्टमर केयर सर्विस सपोर्ट कैसा है इसके बारे में मैंने ऑलमोस्ट 6-7 मंथ्स पहले एक वीडियो बनाया था, ठीक है। तो उस समय कैसा एक्सपीरियंस था अगर आपको जानना है तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बट अभी अगर मैं बोलूँ ब्रीफली तो बहुत कुछ बदल गया है दोस्तों। अभी मैं जब देखा ऐप में उनको लाइव चैट सपोर्ट के लिए देखा, बहुत कुछ बदल गया है अभी, तो उसके बारे में भी एक वीडियो बना दूंगा सेपरेटली। बट लाइव सपोर्ट में मॉरल ऑफ द स्टोरी, चैट में हम कंप्लेन नहीं कर सकते, ठीक है। अनफॉर्चुनेटली जब मैं चैट ऑप्शन में गया तो वहाँ कंप्लेन का कहीं भी ऑप्शन नहीं था। मैं उधर सिलेक्ट किया लो Speed Problem, फिर दो तीन क्वेश्चन पूछता है कि are you connected to Jio router, have you connected anything else, how many devices connected, ऐसे कुछ थ्री फोर स्टेप्स पूछता है। उसके बाद finally are you still facing any problem, तो मैं बोला यस। तो फिर उसमें ऑटोमेटेड थ्री फोर मैसेज आता है, उसके बाद बोलता है कॉल ऑन दिस नंबर करके। कॉल आपका जो जियो कस्टमर केयर नंबर है उस पर अगर कॉल करेंगे तो फिर बेसिकली आप कंप्लेन कर सकते हैं। तो तब मैं नहीं किया था। उसके बाद फाइनली मैंने कॉल किया उस नंबर पे। तो बेसिकली मुझे लग रहा था कि जिस नंबर से आप रजिस्टर्ड है jio fiber में उसी नंबर से आपको कॉल करना पड़ेगा, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने जब कॉल किया था थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ था उस समय, तो वैसे मैं सोच रहा था। बट अभी जैसे कि मैं बोला बहुत कुछ बदल गया है। ये सब चीज़ के बारे में मैं डिटेल में बात करूंगा किसी और वीडियो में, क्योंकि नहीं तो ये ज़्यादा लंबा हो जाएगा। But moral of the story, मैंने उनको कॉल किया, ठीक है, कॉल लग भी गया। तो एक पर्सन के साथ बात हुआ, तो अगेन उन्होंने कुछ चीज़ पूछा कि, कि रजिस्टर्ड नंबर क्या है, प्रॉब्लम क्या है, तो उनको बताया ब्रीफली प्रॉब्लम क्या है। तो फाइनली उन्होंने मेरे को पूछा स्पीड टेस्ट डॉट नेट जो वेबसाइट है स्पीड टेस्ट का, उसमें आपको कितना स्पीड मिल रहा है अभी। तो मैंने तभी चेक किया, ठीक है, तब भी चेक करके आ रहा था twenty twenty five upload and twenty three twenty four download. तो वो भी जो जिससे मैं बात कर रहा था वो भी बोला सर दिस इज तो बहुत कम है, this is very less sir, I will put up a complain. तो क्या आपका राउटर चेंज हो गया, उन्होंने पूछा। तो यस राउटर चेंज, फिर भी ये प्रॉब्लम आ रहा है, हाँ ये फिर भी आ रहा है, okay sir then I take the complain. तो उन्होंने कंप्लेन ले लिया और मुझे बोला कि बिटवीन फोर एंड सिक्स पी एम उस दिन ही आ जाएगा, ठीक है। तो कंप्लेन रेज हो गया, मैंने कट कर दिया कॉल। अराउंड फाइव टेन मिनट्स में ही जब मैं माई जियो ऐप में जाकर चेक किया तो यस वो कंप्लेन रजिस्टर हो गया था। बट इस बार कोई भी मैसेज नहीं आया फॉर सम रीजन, बाद में आया होगा कि नहीं मैंने चेक नहीं किया, बट तब तक तो नहीं आया था, मोस्टली आ जाता है। बट एनीवेज ठीक है, कंप्लेन तो रजिस्टर हो गया। फिर ऑलमोस्ट फोर ओ क्लॉक हो गया, ठीक है। नॉर्मली लास्ट टाइम जब मैंने राउटर चेंज किया था तब वो लोग ऑलमोस्ट लाइक वन आवर पहले कॉल करके पूछे थे कि सर कैन वी कम और नॉट, तो तब ठीक था। इस बार मैं सोच रहा था सेम वो लोग कॉल करेंगे चेक करने के लिए हम है कि नहीं, तब अगर नहीं रहेंगे तो वो लोग आके वेस्ट ना, तो कॉल ही नहीं करे, कॉल नहीं करे। फोर ओ क्लॉक बज गया। मैं सोचा हो सकता है, लगता है आज नहीं आएगा, हो सकता है कल आएगा, क्योंकि उनका ऐप में एस्टिमेटेड एंड टाइम दिखा रहा था नेक्स्ट दिन का फोर ओ क्लॉक तक, फोर ओ क्लॉक नहीं नेक्स्ट दिन का टू फोर्टी कुछ तक, कि मैं टू अराउंड टू टू थर्टी के समय कॉल किया था उनको कंप्लेन देने के लिए, तो दिखा रहा था अगले दिन वो सेम समय एंड टाइम। तो ठीक है, मैं सोचा हो सकता है अगले दिन आएंगे। तो अराउंड फोर थर्टी आ जाते, ठीक है, डायरेक्टली आ जाते। मैं थोड़ा सा शॉक था कि इस बार कोई फ़ोन ही नहीं किया पूछने के लिए कि हम हैं कि नहीं, डायरेक्टली आ गए। एनीवेज मैं थोड़ा सा प्रिपेयर्ड ही था, मैं सोच रहा था हो सकता है इस बार कॉल नहीं लगा कि कुछ प्रॉब्लम हो गया तो नहीं, डायरेक्टली आ जाएंगे। तो आके पहले तो उन्होंने, मैंने जैसे ही आए मैं दिखा ऐसे, मतलब देखो ये SpeedTest इतना कम आ रहा है, तो okay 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 don't worry don't worry. <laughs> तो पहले वो लोग राउटर किया क्या कि एक मतलब डिवाइस लाए थे, ठीक है, तो राउटर से केबल निकाले अपने डिवाइस में चेक किए, मुझे कुछ नहीं बताया क्या, मैं खाली देख रहा था कुछ तो चेक किए। उसके बाद फिर से राउटर को मुझे पूछे पिन है क्या, तो पिन का मतलब बेसिकली राउटर के लिए होता है कि रीसेट, हार्ड रीसेट। तो पिन मैंने दिया, खुद से पिन लाना था बट ठीक है, मैंने मेरे को खोजना पड़ा पिन है कि नहीं, इधर उधर pin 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 है क्या। तो एक छोटा सा केबल टाइप मिला जो मतलब ईयरफोन्स के साथ आता है ना, वो केबल ऐसे रबर का जो वायर में लगा रहता है, तो वही दे दिया। मेरे पास अभी पिन नहीं मिल रहा है, इससे चलेगा क्या, तो हाँ वो चल जाता है। तो बेसिकली वो जो राउटर है उसके पीछे एक होल रहता है, तो उसको वो पिन जैसे चीज को प्रेस करके रखना है, अराउंड थर्टी सेकेंड्स प्रेस करने से वो रेड लाइट ब्लिंक होना स्टार्ट हो जाता है, मतलब हार्ड रीसेट हो रहा है, ठीक है। तो हार्ड रीसेट कर दिया उन्होंने। फिर फिर से मतलब वो जो राउटर है उसके नीचे ही यूजर नेम एंड पासवर्ड रहता है, ठीक है। तो जैसे आप अपने मोबाइल से वाईफाई में कनेक्ट करते हैं तो उसमें वो पासवर्ड जो लिखा है राउटर के नीचे उसको डालकर कनेक्ट करना पड़ता है। तो जो आया था टेक्नीशियन उन्होंने अपने फ़ोन में चेक किया, तो चेक करके मेरे को फिर से पूछे कि इज इट प्रॉपर ना, तो मैंने फिर से मेरे मोबाइल में ऑलरेडी सेव था क्योंकि फर्स्ट टाइम जब राउटर चेंज किए थे लास्ट टाइम तो तभी भी मैंने डाला था पासवर्ड, तो सेव ही था, डायरेक्टली वो सेम पासवर्ड से लॉगिन हो गया। लॉगिन होने के बाद SpeedTest में फिर से सेम ही दिखा रहा है। तो मैंने सोचा व्हाट इज दिस, सेम, क्या हुआ चेंज, सेम ही है। तो उन्होंने एक्चुअली बोला कि सर ये एयरटेल का सर्वर्स होता है SpeedTest में, ऐसे कुछ बोला, एयरटेल का सर्वर्स है, you check on fast dot com. तो मैं बोला okay I will check on fast dot com, क्योंकि फास्ट डॉट कॉम में भी आपने देखा था वो SpeedTest में क्या स्पीड आ रहा था। तो फास्ट डॉट कॉम में चेक किया, फास्ट डॉट कॉम में चेक करने से थ्री टेन एम बी पी एस दिखा रहा है, ठीक है, विच इज ओके राइट, ठीक है। फिर उन्होंने फिर हमने अपलोड भी देखा, अराउंड थ्री हंड्रेड के आसपास कुछ टू एटी टू नाइन्टी दिखा रहा था, सो ऑल गुड। तो this was little bit strange. इससे पहले हमने और एक चीज़ भी पूछा था जब वो लोग मतलब हार्ड रीसेट कर रहे थे, एक ही टेक्नीशियन आया था, तो हार्ड रीसेट कर रहे थे तो मैंने पूछा था कि आ, कोई कनेक्शन में तो प्रॉब्लम नहीं है, आप तो हार्ड रीसेट कर रहे हैं बट कनेक्शन में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उन्होंने बोला वो जो डिवाइस है उसमें उन्होंने चेक किया था, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बेसिकली राउटर एक बार रीसेट कर दिए, कभी कभी हो जाता है ऐसे कुछ प्रॉब्लम, तो रीसेट कर दिए, स्पीड स्पीड भी आ रहा है, ठीक है। तो आने के बाद हम भी खुश, वो भी खुश। और एक चीज़ एक्चुअली मेरा जियो जो कॉल का ऐप है उसमें भी थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा था, वो लॉगिन नहीं हो रहा था। अगर आपको जियो कॉल के बारे में एक वीडियो चाहिए तो बताइए, हम बना देंगे, क्योंकि अभी सिंस प्रॉब्लम आ रहा था, मैंने थोड़ा सा चेक किया उस ऐप को तो उसमें लॉगिन नहीं हो रहा था। तो उनको पूछा ये लॉगिन का कोई प्रॉब्लम है क्या, तो बोले कि नहीं, हम हमारा खाली ये ग्राउंड वर्क मतलब एक्चुअल टेक्निकल वर्क हम देखते हैं, हमको सॉफ्टवेयर ज़्यादा पता नहीं है, तो आप वो कस्टमर केयर से ही पूछिए जो भी प्रॉब्लम है, हमको ये सब पता नहीं, हम ज़्यादा टेक्निकल वाला ही हम सॉल्व करते। तो ठीक है, फाइन, नो प्रॉब्लम। अभी वो थ्री जो स्पीड का था वो ही ठीक हो गया था, तो हम बहुत खुश थे, वो भी खुश, थैंक यू बोल के चले गए। तो स्पीड टेस्ट तो अभी ठीक है, 300 के करीब आ रहा है अभी, बट ठीक है, अभी जब नेक्स्ट हम स्पीड टेस्ट वीडियो बनाएंगे तब हम देखते हैं तब आता है कि नहीं, कि तब फिर से ख़राब हो जाता है। बट अभी के लिए तो प्रॉब्लम है सॉल्व दोस्तों, स्पीड आ रहा है। ऑल्सो ये स्पीड टेस्ट करने के समय आप बोल रहे थे रेंज टेस्ट दिखाने के लिए राउटर का, तो मुझे एक्चुअली आइडिया नहीं मिल रहा था रेंज टेस्ट करूँ कैसे, तो थोड़ा सा आइडिया मिला है दोस्तों, जितना भी ये एरिया में हम कर सकते हैं, जो भी मैं दिखा सकता हूँ मैं दिखाऊंगा आपको। But anyways, moral of the story, yes it is solve for now. अभी तो स्पीड आ रहा है अराउंड 300, 310 आ रहा है। एक मिनट, आपको मैं एक स्क्रीनशॉट भी दिखा देता हूँ जो मैंने लिया था तब स्पीड टेस्ट के समय। वन सेकेंड, पॉज करके फिर से मिलता हूँ मैं। तो दोस्तों ये है एक्चुअली स्क्रीनशॉट, क्योंकि फास्ट डॉट कॉम में प्रॉब्लम क्या है कि नीचे आईपी एड्रेस भी दिखा देता है, तो मैंने स्क्रीनशॉट लिया है, उसको क्रॉप भी कर दिया है, तो आपको दिखाता हूँ कितना आ रहा है हमारा। तो देख सकते हैं आप थ्री टेन एम बी पी एस आया था, अपलोड टू थर्टी के करीब आया था। तो आपको थोड़ा डिटेल में बताऊंगा जो ऑब्जर्वेशन किया है मैंने। बट एनीवेज आज के लिए इतना ही था दोस्तों। थोड़ा सा लाइट ज़्यादा ही बढ़ गया है, थोड़ा कम कर देता हूँ मैं, ठीक है, ओके। तो अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा दोस्तों तो लाइक ज़रूर करना, जो भी आपका ओपिनियन है इसके बारे में कमेंट सेक्शन में बताना। अगर आपने भी कुछ ऐसे प्रॉब्लम फेस किया है या कुछ कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इन्फॉर्मेटिव लगा वीडियो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate R C media house. आज के लिए इतना ही था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe. And Jio fiber के बारे में कुछ भी वीडियोस देखना है तो सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। Bye, stay safe. थोड़ा लंबा ही हो गया, ट्वेल्व थर्टी फाइव हो गया, मैं सोच रहा था टेन मिनट्स के अंडर होगा, बट एनीवेज चलिए, अगर आपका कोई भी रिक्वेस्ट है रिलेटेड टू jio fiber तो कमेंट करके बताइए, अगर हो सकता है मुझे पता रहेगा तो डेफिनेटली एक वीडियो बना के उसका आंसर कर दूंगा, ठीक है। एंड लिंक चेकआउट कर दीजिए डिस्क्रिप्शन में। Bye bye.